मेरे प्रिय दर्शकों नमस्कार। मेरे प्रिय दर्शकों, Rishu Jyotish में आपका स्वागत है। दर्शकों, जैसा कि आप जानते हो कि Rishu Jyotish समय समय पर आपका मार्गदर्शन करता रहा है। आज के हम इस महत्वपूर्ण वीडियो में हम विचार करेंगे एक ऐसे जातक की कुंडली में जिसकी कुंडली में तीन ग्रह उच्च स्थान पर हैं और फिर भी शापित योग कुंडली की वजह से वो संघर्ष में जीवन आता है। राहत तो है उसको, तीन ज-, तीन ग्रह जब उच्च के हैं, लेकिन उनका क्या प्रभाव है, शापित कुंडली किस तरह से है, आइए विचार करते हैं, देखते हैं संबंधित जातक की कुंडली में। जातक का जन्म 30 मई उन्नीस सौ उनासी सेवेंटी नाइन में वार गुरुवार शुक्ल पक्ष चतुर्दशी को हुआ। जन्म के समय पर धनु लगन अपने दो अंश लेकर के 42 अंश पर उदय हो रहा था। द्वितीय भाव में मकर राशि, तृतीय भाव में कुंभ राशि में केतु 20 डिग्री लेकर के विराजमान है। चतुर्थ भाव में मीन राशि, मीन राशि में उच्च राशि में शुक्र 27 डिग्री लेकर के रेवती नक्षत्र में विराजमान है। पंचम भाव में मेष राशि, मेष राशि में मंगल 2 डिग्री लेकर के विराजमान है, बुध 5 डिग्री लेकर के विराजमान है और उच्च राशि में सूर्य 25 डिग्री 45 मिनट लेकर के भरणी नक्षत्र में है। छठे भाव में वृषभ राशि, सप्तम भाव में मिथुन राशि की रचना बनी। अष्टम भाव में कर्क राशि, कर्क राशि में लग्नेश गुरु उच्च राशि में पुष्य नक्षत्र में 8 डिग्री लेकर के विराजमान है। लग्नेश अष्टम भाव में है। नवम भाव में सिंह राशि की रचना बनी। नवम भाव भाग्य भाव है, धर्म का भाव है। भाव, भाग्य भाव में शनि शत्रु राशि में तीन, ती, ते, तेरह डिग्री लेकर के विराजमान है, साथ में राहु 20 डिग्री लेकर के विराजमान है। दसम भाव में कन्या राशि को स्थान मिला। एकादश भाव में तुला राशि, तुला राशि में चंद्रमा स्वाति नक्षत्र चरण 3 में है। चंद्रमा शुक्ल पक्ष का है। द्वादश भाव में वृश्चिक राशि को स्थान मिला। <clears throat> यह स्थिति जातक के जन्म के समय पर ग्रहों की बनी। आइए विचार करते हैं सूक्ष्म ग्रह का अपना अपना क्या प्रभाव है। सूर्य की बात करें, सूर्य पंचम भाव का स्वामी है, सूर्य नवम भाव का स्वामी है और पंचम भाव में मेष राशि में उच्च राशि का है। राशि के अंश 25 डिग्री हैं। मेष राशि का है, पंचम भाव का स्वामी सूर्य, नवम भाव का स्वामी सूर्य पंचम राशि में मेष राशि में है, परंतु सप्तम दृष्टि से एकादश भाव को नीच दृष्टि से देख रहा है। यहां से सूर्य नीच दृष्टि से देख रहा है, सप्तम, सप्तम दृष्टि से एकादश भाव आमदनी का भाव है। धन के मामले में कमजोर, किंतु यहाँ पर पंचम भाव में होने से उसकी जो संतान होगी वो योग होकर के पिता को सुख देने वाली होगी, सहयोग देने वाली होगी। लेकिन ऐसा जातक धन के मामले में कमजोर होगा, क्योंकि नीच दृष्टि से चंद्रमा को देख रहा है। दर्शकों, अब बात करते हैं चंद्रमा की। चंद्रमा एकादश भाव में स्वाति नक्षत्र में है। स्वाति नक्षत्र में राहु का नक्षत्र है, एकादश भाव में है। चंद्रमा यहां पर केमद्रुम योग में है। जब सबको मालूम है कि जब चंद्रमा केमद्रुम योग में होता है तो वह संघर्ष में जीवन बता, बनाता है, दरिद्रता की तरफ ले जाता है। राहु के नक्षत्र में है, कुछ आमदनी तो दे रहा है, परंतु सूर्य सामने से देख रहा है, कम हो रही है। केमद्रुम योग से निर्धन और संघर्ष में जीवन बनता है। मंगल पंचमेश है और द्वादश है। मंगल दो डिग्री लेकर के पंद्रह मिनट पर है, मृत अवस्था में कोई प्रभाव नहीं है, प्रभावहीन समझो। बुध, बुध दो के दो केंद्र का स्वामी है, सप्तम भाव का, दसम भाव का। सप्तम भाव जीवन साथी का भाव है, रोजगार का भाव है। दसम भाव सम्मान का भाव है, शीर्ष भाव है, व्यवसाय का भाव है, वर्षा में प्रतिष्ठा का भाव है। सप्तम और दसम भाव का स्वामी त्रिकोण में है, केंद्र का स्वामी त्रिकोण में है। जैसा हमने बताया पहले भी वीडियो में कि पंचम भाव जनता के धन का भाव है, दसम भाव का सप्तम भाव का स्वामी त्रिकोण में तो है, लेकिन बुध केंद्राधिपति दोषी है। बुध का केंद्राधिपति दोष भंग नहीं हो रहा, क्योंकि सूर्य त्रिकोणेश तो है, अंशों में 20 डिग्री का फर्क है। केंद्रापति दोषी अगर कोई ग्रह होता है, अगर उसकी युति किसी केंद्रेश और लग्नेश और उनके साथ युति हो जाती है त्रिकोणेश के साथ, तो उसका भंग हो जाता है, वो प्रभावशाली माना जाता है। बात करते हैं गुरु। <clears throat> गुरु लगन भाव का स्वामी है और चतुर्थ भाव का स्वामी है। गुरु अष्टम भाव में उच्च राशि में है। गुरु अष्टम भाव में उच्च राशि में तो है, परंतु घरेलू सुखों में कमी करेगा, तनाव में रहने वाला होगा। माता मातृभूमि घर वाहन कुटुंब आदि पैतृक सुख का नहीं मिलेगा। कुटुंब का सहयोग तो मिलता है, परंतु तनाव भी साथ में मिलते हैं और शत्रु को हराने में उसका समय लग जाता है।
शत्रुओं पर प्रबल भारी रहता है। दर्शकों, अब बात करते शुक्र की। शुक्र केंद्र में है, चतुर्थ भाव में है, मीन राशि में है और रेवती नक्षत्र में है। यहाँ पर बुध जो है पंच महापुरुष में से मालव योग बना रहा है। शुक्र के प्रभाव से जातक को अच्छा वाहन मिलता है, सभी प्रकार के भौतिक सुख साधन मिलते हैं, परंतु शुक्र दसम भाव को अपनी नीच दृष्टि से देखता है। यहाँ पर ये कमी आती है कि राजपिता कार्य व्यवसाय में बड़ी परेशानी आती है, राज का कोई सहयोग नहीं मिलता, जातक को दसम भाव का कोई सहयोग नहीं मिलता। सप्तम भाव का स्वामी यहाँ है, लेकिन सप्तम भाव का कारक शुक्र है। अच्छा स्त्री सुख देता है, क्योंकि शुक्र विवाह का कारक भी है और दाम्पत्य सुख देने वाला है, तो उच्च राशि में है तो अच्छा सुख साधनों की देता है, कोई कमी नहीं होती। जो भी कुछ कमी होती है तो जातक फिर भी संतोष रहता है, लेकिन जातक का ये दसम भाव खराब हो जाता है शुक्र से, तो नीच दृष्टि से देखता है। बात करते हैं शनि की। शनि द्वितीय और तृतीय भाव का स्वामी है, शत्रु राशि में नवम भाव में है। सिंह राशि शनि की शत्रु राशि है। भाग्य की उन्नति में परेशानी। यहां से शनि एकादश भाव को उस दृष्टि से देखता है, थोड़ी सी आमदनी का सहारा देता है, लेकिन सूर्य उस आमदनी को कम करता है, तो त्रुटिपूर्ण प्रभाव आमदनी मिलती है, काम चल जाता है, जातक संतोष तो रहता है, लेकिन उसकी भाग्य उन्नति में बार बार परेशानी, आमदनी के क्षेत्र में सफलता नहीं, जितना परिश्रम करता है उसके अनुपात में उसको आमदनी नहीं होती। और शनि सप्तम दृष्टि से पराक्रम भाव को देख रहा है, जातक बहुत ही पराक्रमी, बहुत ही साहसी और अच्छा प्रभाव देने वाला, और दसम दृष्टि से यहाँ पर शत्रु भाव को देख रहा है, जातक शत्रुओं को पीछे छोड़ने वाला, शत्रुओं को हराने वाला है जातक, परंतु भाग्य उसका साथ नहीं देता, यहाँ पर भाग्य साथ नहीं देता। बात करते हैं राहु की। राहु शनि के साथ है नवम भाव में, राहु और शनि मिलकर के शापित योग बना रहे हैं। भाग्य की उन्नति में परेशानी, विशेष परिश्रम करने पड़ते हैं भाग्य की उन्नति के लिए, गुप्त युक्तियों का, गुप्त युक्तियों का सहारा लेना पड़ता है उन्नति के लिए। विशेष परिश्रम करने से, गुप्त युक्तियों का सहारे से तब जातक कुछ कर पाता है। उसमें भी दर्शकों, राहु की नवम दृष्टि सूर्य पर है, सूर्य पीड़ित हो रहा है। राहु के 20 अंश हैं, सूर्य के ये हैं, तो जातक का नवम भाव भी पीड़ित है और नवम में सूर्य भी पीड़ित है। तो इस प्रकार जातक बहुत ही कर्मशील तो है, लेकिन जितनी मेहनत करता है उसके अनुपात में उस जातक को फल नहीं मिलता, क्योंकि बुध यहाँ पर केंद्राधिपति दोषी है। इस जातक को हमने कई साल पहले बताया था, कई साल पत्रिका बना के दी थी, भाई ये शापित योग और पितृदोष का निवारण करो और लग्नेश मंगल इनका रत्न धारण करो। जातक ने रत्न धारण तो किया, लेकिन अभी तक उसने कोई पितृदोष वगैरह का निवारण नहीं किया। बात होती रहती है हमारी। तो ऐसी कुंडलियों का जब तक ये शापित योग दूर नहीं हो जाता, जब तक सूर्य का पीछा छूट नहीं देता राहु, जब तक राह आसान नहीं होती। और देखो ये दर्शकों अपने कर्म का फल है, जातक तीन उच्च के ग्रह लेकर के बैठा हुआ है, शुक्र उच्च राशि में, सूर्य उच्च राशि में, गुरु उच्च राशि में, लेकिन जगह पर ऐसी जगह पर मिला है कि उनका उतना फायदा नहीं हो रहा। हाँ, ये बात जरूर है, तीन ग्रह होने से जातक संघर्ष में तो है, अपनी संतोष में है, जातक को परेशानी नहीं, सिर्फ इतना है अधिक परिश्रम करने से उतना फायदा नहीं होता, उतना परिश्रम उतना से उतना सम्मान नहीं मिलता। सम्मान प्राप्ति में अधिक परिश्रम करना पड़ता है और संघर्ष में जीवन होता है। अब इसी के साथ बात करें, केतु तीसरे भाव में है, राहु नवम भाव में है, चंद्रमा बाहर है, आंशिक कालसर्प योग बनता है, वार्षिक कालसर्प योग बनता है। ऐसा कालसर्प योग परिवार, भाई बहनों से परेशानी, मित्रों से धोखा, नौकरी धंधे में उलझन देता है, भाग्य का पूर्ण सुख नहीं मिलता, मानसिक तनाव हमेशा भोगने पड़ते हैं और सुख प्राप्ति करने लिए बाधा भी होती है। दर्शकों, इस कुंडली में शापित योग भी है, लग्नेश गुरु उच्च राशि का है परंतु खड्डे में गिरा है, भाग्येश नवम भाव का स्वामी भाग्य सूर्य है, पीड़ित है, आयेश आमदनी का भाव का स्वामी शुक्र उच्च राशि में है, अच्छा योग बना रहा है, मालव्य बना, इसके सहारे पर जातक जो है एक आनंद में जीवन व्यतीत कर रहा है, उसको घर का भी अच्छा सुख मिलता है और वाहन वाली का भी अच्छा सुख मिल रहा है, सिर्फ शुक्र के वाहन से, बाकी भाग्य साथ नहीं देता। अगर ऐसा जातक अपने दोष निवारण करेगा तो जरूरी बात है उसको और उसकी राह आसान होगी। दर्शकों, मैंने इस छोटे से वीडियो में आपका मार्गदर्शन किया। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो मैं ये कहूँगा आप मेरा वीडियो को लाइक करें और दस और अपने रिश्तेदारों को शेयर करें, और जिस दर्शक ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब करें, ताकि मेरा मनोबल ऊंचा हो और मैं इसी प्रकार आपके सम्मुख वास्तविक कुंडलियां बना करके आपका मार्गदर्शन करता रहूं। धन्यवाद।